मेरे पास टाइम ही नहीं है मैं तो चिकित्सा सेवा में 24 घंटे गस पराता हूँ आप तो पेसे से डॉक्टर हैं तो आप जाके राजिनीत में आएं समाज सेवा करने या पिर पैसा कमाने के लिए ना खाऊंगा ना खाने दूंगा आप सभी को पता है कि पूरे बेगुस राय में नगर निगव चुनाओ शुरू हो चुका है और ऐसे हमारे साथ जूरी हुई है डॉक्टर गीता कुमारी तो हम इनसे बातचीत करेंगे कि आप मेयर परतियासे हैं तो आप अपने छेतरे में सबसे पहले अगर जीतते हैं तो क्या विकास करना चाहेंगे खास कर मेलाओं को जो घर में दबुची जाती हैं उनको समाज में निकाल करके उनके सक्षा सबसे पहला अगर आप जीतते हैं तो मुझे लगता है कि सिक्षा पर ध्यान देना चाहिए आपका ध्यान सिक्षा के और नहीं जा रहा है पिछले कितने बर्सों से समाज सिवा करने का कारे कर रहे हैं जैसे कि आप भाग ली है इससे पहले भी आप लिये हुए अच्छा आप लोग इनके समर्था कि आप क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर गीता के बारे में आप निरवर महिला यह महिला वह इसी नहीं है जिनके पीछे यह पती के हाथों की तक्षुपली होगी इसी नहीं है मेरे पास टाइम ही नहीं है मैं तो चिकित्सा सेवा में चोविस घंटे दस पिराता हूँ यह आदमी दस काम कर सकता है अच्छे से क्यारामा काम भी वह अच्छा से कर सकता है तो देखे अभी हमारे साथ जूरे हुए है डॉक्तर राजेस कुमार तो सर आप से मेरा सवाल रहेगा कि आप तो पेसे से डॉक्तर हैं तो आप जाके राजिनीत में आएं समाज सेवा करने या पिर पैसा कमाने के लिए मेरा घर बहुत अच्छे से चलता है दोनों पती पतनी डॉक्टर है आप सोच सकते हैं अगर जनता इन्हें आशिरबात देती है आप क्या कहना चाहेंगे दॉक्तर गीता कुमारी जो है पढ़ी लिखी महिला है और डॉक्तर रहने के कारण उनका सेवा वहाव रहा है तो बेगूस रहे कि एगर जिम्मेदारी उनको जनता देती है उसमें वो सर्वांगिन विकास करेंगे उनका बहवार सुरू से कैसा रहा है बहुत अच्छा रहा है और कहीं ना कहीं एक से एक भाव्बे परतियासी भाग ले रहे हैं तो क्या लगता आप लोगों को जनता जनारदन सुरू से देखती आ रही है उनको मुझे उमीद है कि गीता कुमारी को अपनों जन समर्थन देजी आप क्या कहना चाहेंगे मैं मैं बहुत कुछी हुई है कि डॉक्टर गीता जी के समर्थक में हैं अच्छा डॉक्टर गीता जी के आप उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे हम अहीं कहना चाहें यह जो वह जीत जाते हैं तो देवर्जाय का करने में गली-गली में तिक्छा से लेकर पाज को तक और स्वास्ति लिभाग में भी वह काफी विकास करने का कार्य करेंगे आप क्या कहना चाहेंगे चाहेंगे जो अगले पांच साल में जो थे मेर उसे हम संठुस्टी नहीं है कि अगला पांच साल में इसे हम संठुस्टी नहीं है पूर्व काल में जो मेर हैं क्या आप उन्से संतुष्ट नहीं है इसका मतलब कोई कार्ण हुआ धंक किये हैं या नहीं कोई कार्ण नहीं किये अच्छा यह जीतेंगे सबसे पहले आप इनसे विकास क्या करवाना चाहिए इनसे विकास है क्या था जा विकास करवाएंगे तो देखिये अभी हम एर परतियासी डॉक्तर गीता जी से बातचित किये और और परतियासी से बातचित करेंगे तो जोने के लिए जूरे रहें बीवियाल नुश के सब दने बात